Hi everyone, adverse possession यानी कि प्रतिकूल Possession, इसके तहत आप प्रॉपर्टी के मालिक बन सकते हो। यही एक नॉर्मल चिंता भावना बन गया है। अभी आजकल रिसेंट डेज में ऐसा कुछ Judgement सामने आ रहा है जहां पर मोस्ट ऑफ द केसेस में honourable Supreme Court of India adverse possession का ये जो क्लेम है इसके ऊपर बेस करके Possession कोई और इंसान को नहीं दे रहे हैं। यानी कि जो कब्जा करके रखे हैं उनका जो क्लेम है Adverse Possession के तहत मालिकाना अधिकार, उसको रिफ्यूज कर रहे हैं, नकार दिए हैं। अभी ऐसा क्यों है? Adverse Possession का जो कानून है क्या इसको खत्म किया जा रहा है, धीरे धीरे इसको एबोलिश किया जा रहा है? जबकि असल जिंदगी में फैक्ट और रियलिटी कुछ अलग ही कहता है, जो कि आगे आपके साथ डिस्कस करूंगी। अभी हुआ क्या है देखिए, कुछ रिसेंट latest Judgement पर हम लोगों को ये दिखाई दे रहा है that adverse possession के तहत अगर आप लॉन्ग टर्म Possession को होल्ड करके रखे हो फिर भी आपको Possession नहीं मिलेगा, आप मालिक नहीं बन सकते हो। अभी मेरा कहने का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि ज़बरदस्ती जो घुस करके कब्जा बना करके बैठे हुए हैं उसको मालिक बना देना चाहिए, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं कर रही हूँ, मैं इसको सपोर्ट भी नहीं करती हूँ। पर हाँ, कानून है, इसको डिस्कस भी करना चाहिए, आम जनता में इसको फैलाना चाहिए। तो केस का नाम है ओम प्रकाशन आदर्श वर्सेस विशान दास 2023, एकदम latest Judgement है। आइए चलिए देख लेते हैं कौन सा इसका फैक्ट्स है। तो हिमाचल प्रदेश शिमला के सामने एक सेकेंड अपील फाइल हुआ था। अब ये सेकेंड अपील तक केस पहुंचा किस तरीके से, तो देखिए प्रॉपर्टी पर कब्जा बना करके रखा गया था। On the basis of that 12 साल के अंदर अंदर Article 65 of the Limitation Act के अंदर आपको एक रिकवरी सूट फाइल करना होता है, यानी कि प्रॉपर्टी को वापस लेने के लिए आपको केस फाइल करना होता है। अभी जब भी आप ये केस फाइल करोगे यानी कि आपको कुछ एविडेंस वगैरह देना पड़ेगा। अब कौन सा एविडेंस? दैट आप उस प्रॉपर्टी का रियल ओनर हो, उस प्रॉपर्टी में आपका ही कब्जा है और जो कब्जा यहाँ पर बनाया गया है वो कंटिन्यूअस नहीं है, यानी कि आप चुप करके नहीं बैठे हुए थे, आप अपना प्रॉपर्टी को वापस लेने के लिए 12 साल के अंदर अंदर केस फाइल कर रहे हो, कंप्लेन वगैरह भी किए थे and that was not uninterrupted at all. अब अभी आप Adverse Possession क्लेम करने लग रहे हो, नहीं तो प्लेंटिफ कोर्ट में एक रिकवरी सूट फाइल कर देते हैं प्रॉपर्टी को वापस लेने के लिए। अभी ऐसे में ट्रायल कोर्ट सब कुछ देख करके जो कब्जाधारी है उनके फेवर में पास हो जाता है, जो रियल ओनर है प्लेंटिफ है हार गए। अभी ये पार्टी एग्रीव्ड होकर के पहुंच जाते हैं अपील फाइल करने। अपीलेट कोर्ट में भी डिटेल में सब कुछ मैटर को देखा जाता है। ये बोले दैट Adverse Possession जो क्लेम आप कर रहे हो ये आपको सक्सेसफुल नहीं बना रहा है, यानी कि कब्जाधारी Adverse Possession को अनइंटरप्टेड Possession था, ये प्रूव करने में सक्सीड नहीं कर पाते। तो इसके तहत जो कब्जाधारी है उनके खिलाफ Judgement पास हो जाता है, जो रियल ओनर है, प्लेंटिफ है, उनके फेवर में पास हो जाता है। अभी ऐसे में उनको हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट में सेकेंड अपील फाइल करना पड़ा। यहाँ पर तो एक सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ है, तो कोर्ट यहाँ पर डिटेल में मैटर को देखे और तीन क्वेश्चन मेनली कोर्ट के पास था डिसाइड करने के लिए। सबसे पहले जो प्रॉपर्टी यहाँ पर सब्जेक्ट मैटर है, जहां पर Adverse Possession क्लेम किया जा रहा है, क्या रियल ओनर इसका मालिक है? Number one. Number two, defendant का क्या अधिकार बनता है Adverse Possession के कानून के तहत प्रॉपर्टी क्लेम करने का, वो प्रॉपर्टी का मालिक बन सकते हैं क्या? तीसरा, क्या प्लेंटिफ जो रिकवरी सूट फाइल किए है ये लिमिटेशन पीरियड के अंदर हुआ है? मतलब Article 65 of the limitation act के अंदर जो टाइम लिमिट बोला गया है उसको फुलफिल ये कर पाए हैं। अभी Article 65 कहता है 12 साल, और अगर आप गवर्नमेंट के प्रॉपर्टी के ऊपर Adverse Possession क्लेम कर रहे हो अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 112 आपको दिया जाता है 30 साल, ठीक है। अभी बात क्या है देखिए, Adverse Possession क्लेम करने के लिए प्रॉपर्टी एब्सोल्युटली कंटिन्यूअस Possession में होना चाहिए, चोरी छुपे घुस करके बैठ गए हो ये नहीं होना चाहिए, ओपन होना चाहिए। और यहीं पर Supreme Court बहुत ज़्यादा अपना नाराजगी जता है दैट Adverse Possession एक ऐसा चीज़ है, एक रियल ओनर से आप प्रॉपर्टी छीन ले रहे हो, है ना। अगर आपका कोई प्रॉपर्टी है, मैं उस पर घुस करके बैठी हूँ, दैट मीन्स व्हाट, आपका जो ओरिजिनल title है वो आपसे छिन जा रहा है Adverse Possession के तहत। ऐसे में Supreme Court बहुत बार सीरियसली अर्जेंट तरीके से लॉ कमीशन को एक नया कानून बनाने के लिए बोले हैं, यानी कि जो प्रेजेंट सारा का सारा हिसाब किताब है उसको रिकंसिडर करने के लिए बोले थे। अभी लॉ कमीशन को डिफरेंट केसेस पर डिफरेंट तरीके से जो Supreme Court Judgement पास किए उसका भी रेफरेंस दिया गया था। सबसे पहले हेमाजी वाघाजी जाट वर्सेस भीखा भाई खेंगर भाई हरिजन एंड अदर्स। यहाँ पर Supreme Court बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किए थे, अनड्यूली ज़्यादा हर्ष बन रहा है ये कानून रियल ओनर के फेवर में। Supreme Court इमीडिएटली बोले एक कानून बनाइए, एक अर्जेंट नीड है, बट लॉ कमीशन कह दिए जो ऋतुराज अवस्थी कर्नाटका हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज इस कमेटी को हेड कर रहे थे, उन्होंने ये कह दिए दैट अभी इस टाइम पर प्रेजेंट सिचुएशन को देखते हुए Adverse Possession का जो लॉ है उसको रिकंसिडर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब क्या चीज़ है, कौन सा गड़बड़ है इसमें, इसके ऊपर एक डिटेल में अलग वीडियो बन सके। अब ये बनेगा भी, क्या चीज़ है, क्या आपको पता होना चाहिए, मैं आपको बताऊंगी वीडियो बना करके। अभी सुनिए, जब ये केस सेकेंड अपील में हाई कोर्ट के पास था, हाई कोर्ट ये थ्री टर्म्स को डिटेल में देखिए, that is nec vi, nec claim and nec precario. अब इसका मतलब क्या है, without force, without secrecy and without permission. और आप एब्सोल्युटली ऐसा एक एविडेंस दे रहे हो जिससे ये प्रूव हो जा रहा है कि आपके पास ही ये पोजीशन था, जो मालिक है वो चुप करके बैठे हुए थे, कोई वो एक्शन नहीं लिए, ये जानते हुए भी।
That's the matter, जो कि वाघाजी जाट केस में डिटेल में Supreme Court कहे थे। अभी इस तरीके से अगर होगा ना तो सभी लोग प्रॉपर्टी में घुस करके कब्जा बना करके बैठे हुए रहेंगे और रियल ओनर का जो मालिकाना हक है ना वो चला जाएगा। यहीं पर ऑनरेबल हाई कोर्ट अपने decision पर बोले दैट कोई प्रॉक्सिमल जो टाइम है, कौन सा दिन से हॉस्टाइल ये बन गया है रियल ओनर के फेवर में, ये प्रूफ नहीं कर पाए थे कब्जाधारी। अब यही सब फैक्ट्स को देखते हुए हाई कोर्ट ये बोले दैट यहाँ पर ये एब्सोल्युटली क्लियर नहीं है ये हॉस्टाइल था या फिर नहीं था। लॉन्ग टर्म आप Possession को होल्ड किए हो, that doesn't mean आप इसका मालिक बन जाओगे प्रतिकूल Possession के तहत। That was the decision of the high court. तो यहाँ पर भी कब्जाधारी का हार होता है। अभी I hope आपको समझ में आ गया है आपको क्या करना है, किस तरीके से एक्ट करना है। अगर कोई इंसान Adverse Possession के तहत आपका प्रॉपर्टी क्लेम कर रहा है तो सबसे पहले कंप्लेन कीजिए, ठीक है। अनइक्विवोकल एविडेंस उनके पास नहीं है, ये इंश्योर करने की दायित्व आपके ऊपर होता है। यानी कि अगर आप कंप्लेन करोगे, आप नेसेसरी फोर्स इस्तेमाल करके, नेसेसरी फोर्स मतलब मैं मारपीट की बात यहाँ पर नहीं कर रही हूँ, हॉकी बल्ला ले करके चलो हल्ला बोल कर दिए, नहीं, ऐसा मैं नहीं बोल रही हूँ। नेसेसरी फोर्स मतलब इंटरप्शन कर रहे हो, बेसिकली पीसफुल ये होने नहीं दे रहे हो। तो that means आप यहाँ पर चुप करके नहीं बैठे हुए थे। कानून उनकी मदद नहीं करता है जो अपना राइट के ऊपर घोड़ा बेच के सो गए हैं, एक्शन ही नहीं लिए हैं। मैं ये कह रही हूँ कि आपको थोड़ा बहुत लिटिल बिट एक्शन लेना है प्रॉपर्टी को वापस पाने के लिए, इंटरप्शन क्रिएट करने के लिए बोल रही हूँ। अगर आप इस तरीके से इंटरप्शन क्रिएट करते हो तो इसको क्या कहा जाएगा आपको पता है? इसको कहा जाएगा लॉन्ग स्टैंडिंग अनऑथराइज Possession, जो कि इनसफिशिएंट है Adverse Possession को प्रूव करने के लिए। डिफेंडेंट का title बन ही नहीं पाएगा, वहीं पर रोक लग जाएगा। इस तरीके से अगर आप करोगे तो 100% लिख करके दे सकते हो प्रॉपर्टी आपका ही रहेगा। जितना भी जो तीसमार खान आ जाए प्रॉपर्टी पर कब्जा वगैरह कर ले, नहीं होगा, नहीं कर पाएगा। और ये बोल करके हाई कोर्ट एब्सोल्युटली ये जो पिटीशन फाइल किया गया था इसको डिसमिस कर दिए। सिर्फ लॉन्ग टाइम के हिसाब से आप मालिक बनने की कोशिश कर रहे हो, हक बनाने की कोशिश कर रहे हो, ऐसा गलती मतलब आपके ऊपर ही भारी पड़ जाएगा फिर तो। So that's it in this video. उम्मीद करती हूँ आपको इस वीडियो से कुछ वैल्यू मिला है। अगर मिला है कि लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ अगले वीडियो में।